अस्सलाम वालेकुम। Gas chromatography डिस्कस कर रहे थे। आज जो चीज़ हम डिस्कस करेंगे है stationary phase. क्या चीज़ डिस्कस करेंगे? stationary phase को डिस्कस करना। सबसे पहली बात, stationary phase है क्या? stationary phase, अगर मैं Gas chromatography की बात करूं तो इसमें हम क्या कहते हैं, कोई ना कोई कॉलम यूज़ करेंगे, पैक्ड कॉलम और कैपरी कॉलम। अब इसके अंदर हमने अगर पैक्ड कॉलम यूज़ करते हैं तो इसके अंदर हमने stationary phase को इस तरह पैक किया होता है। अब stationary phase का मेन मकसद क्या होता है? देखें, मेरे पास दो तरह की जो भी chromatography ले लें, जो भी chromatography ले लें, दो तरह की फेज़ इस्तेमाल हो रही होती हैं। एक होती है stationary phase, stationary phase, और इसके बाद सेकंड नंबर पे होगी मोबाइल फेज़। सेकंड नंबर पे क्या है हमारे पास? मोबाइल फेज़। ये दो तरह की फेज़ इस्तेमाल हो रही होती हैं। ये वाली चीज़ जो होती है ये इमूवेबल होती है, इमूवेबल, इसलिए इसको नाम दे रहे होते हैं stationary phase का। जो मोबाइल फेज़ है वो होती है मूवेबल, मूवेबल। जो चीज़ मूव कर सकती है उसको हम नाम दे रहे होते हैं मोबाइल। ऐसी चीज़ जो कि chromatography के अंदर मूव करती है उसको मोबाइल फेज़ कहेंगे, जो रुकी रहती है उसको stationary phase कहते हैं। अब होता क्या है कि आप जो भी एनालाइट लेते हैं, मिक्सचर, दो तरह के हमारे पास मिक्सचर है, उनको सेपरेट करना चाहते हैं, सही, दो तरह के उसके अंदर कंपोनेंट्स हैं, एक ये वाला एक ये वाला। इनमें से एक की एफिनिटी stationary phase के साथ ज़्यादा होगी जबकि दूसरी के मोबाइल फेज़ के साथ ज़्यादा होगी। जिसकी मोबाइल फेज़ के साथ ज़्यादा होती है वो आगे की तरफ चला जाता है। जिस कंपोनेंट की एफिनिटी या फिर कशिश stationary phase के साथ ज़्यादा होगी वो रुक के जाएगा, थोड़ी देर बाद निकलेगा यहाँ से बाहर की तरफ। सही, यानी कि जो stationary phase है ये सेपरेशन में मदद दे रही होती है। ये क्या कर रही होती है? सेपरेशन में मदद दे रही होती है। तो क्योंकि हमने बात करनी है stationary phase जो कि हम यूज़ कर रहे होते हैं Gas chromatography में, और याद रखिए Gas chromatography में दो तरह की stationary phase यूज़ कर रहे होते हैं, क्योंकि हमारे पास Gas chromatography अगर टाइप्स देखी जाए तो दो तरह की टाइप्स हैं। There are two types of gas chromatography, there are two types, दो किस्में हैं, two types of gas chromatography, gas chromatography, chromatography. अब वो किस्में कौन कौन सी हैं ज़रा गौर कर लीजिएगा। इन दोनों में stationary phase डिफरेंट है। According to base of stationary phase there are two types, one is G L C, another is G S C. G L C में अगर stationary phase की बात की जाए, जी एल सी में stationary phase की अगर मैं बात करूं तो इसमें stationary phase होती है लिक्विड, और इसका पूरा नाम भी आपको होना चाहिए गैस लिक्विड chromatography, यानी कि गैस होगी मोबाइल फेज, एल लिक्विड है, लिक्विड होगा यहाँ पे stationary phase. G S C gas solid chromatography, यहाँ पे stationary phase की अगर मैं बात करता हूँ, stationary phase की अगर मैं बात करूँ तो बच्चे यहाँ पे stationary phase सॉलिड होगी, यहाँ पे stationary phase सॉलिड होगी। बस ये सिंपल सी बात याद रखिएगा। हमारे पास stationary phase एक ऐसी चीज़ है जो कि इमूवेबल होती है, उसको हमने कॉलम के अंदर पैक कर देना होता है। इसके बाद हमारे पास दो तरह की स्टेशनरी फेजेस हो सकती हैं, एक है हमारे पास जी एल सी में और एक है जी एस सी में। जी एल सी में stationary phase लिक्विड होती है, जबकि जी एस सी में सॉलिड होगी। बस ये सिंपल सी बात अभी तक याद रखिएगा। अब इसके बाद जो हमने stationary phase यहाँ पे यूज़ करनी है उसके करेक्टरिस्टिक्स क्या क्या होने चाहिए। नेक्स्ट हमारे पास हेडिंग आ जाएगी characteristics, characteristics of, characteristics of stationary phase. Stationary phase, stationary phase के क्या क्या करेक्टरिस्टिक्स हैं इसको अभी हमने डिस्कस करना है। ये अमूमन शॉर्ट क्वेश्चन के लिए आ जाता है कि write down some characteristics of stationary phase which is used in gas chromatography. तो इसमें सबसे जो पहला करेक्टरिस्टिक्स है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये है जी नॉन वोलेटाइल होना चाहिए the stationary phase. यह हम अमूमन बात कर रहे हैं क्योंकि हम, हम पीछे से जो डिस्कस कर रहे हैं, यूजुअली डिस्कस कर रहे होते हैं, वो गैस लिक्विड chromatography है। तो अगर गैस लिक्विड chromatography हम लिक्विड फेज यूज़ कर रहे हैं तो आपकी जो लिक्विड फेज stationary phase होगी उसको नॉन वोलेटाइल होना चाहिए। The stationary phase, the stationary phase should be non volatile, should be non volatile, ये नॉन वोलेटाइल होनी चाहिए पहले नंबर पे, वोलेटाइल। इसके बाद जो सेकंड करेक्टरिस्टिक्स है, जो भी आप stationary phase आप यूज़ करो इसको थर्मली स्टेबल होना चाहिए। The stationary phase, the stationary phase, जो stationary phase आप कोई भी इस्तेमाल करो शुड बी होनी चाहिए, should be thermally stable, should be thermally stable. क्योंकि आपको अगर थोड़ी बहुत इसकी इंस्ट्रूमेंटेशन का पता हो ना थर्मली, जो कि हम प्रीवियस लेक्चर्स के अंदर डिस्कस कर चुके हैं। अब Gas chromatography में हम ओवन का इस्तेमाल कर रहे होते हैं, तकरीबन 300 डिग्री सेंटीग्रेड, 100, 200 या 300 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर प्रोवाइड कर रहे होते हैं। सो आपकी stationary phase थर्मली, यानी कि उसको आप हाई टेम्परेचर पे गर्म करो या लो टेम्परेचर को, थर्मली स्टेबल होनी चाहिए। इसके बाद the boiling point of the stationary phase, The boiling point, अगर मैं बॉइलिंग पॉइंट की बात करता हूँ ऑफ stationary phase ऑलमोस्ट कम अज़ कम होना चाहिए सौ degree centigrade. The boiling point of stationary phase should be should be at least, कम अज़ कम होना चाहिए एटलीस्ट हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड, एक सौ डिग्री सेंटीग्रेड कम अज़ कम होना चाहिए। सौ से ज़्यादा भी हो सकता है, सही है, लेकिन कम ना हो, कम अज़ कम सौ डिग्री सेंटीग्रेड होना चाहिए। इसके बाद जो भी stationary phase यूज़ करो वो ईजिली अवेलेबल होनी चाहिए। The stationary phase, the stationary phase is easily available, is easily easily available, यानी आसानी से मिल जानी चाहिए। इसके बाद it should yield appropriate K value, it should yield, इसको देनी चाहिए अप्रोप्रिएट, मुनासिब, appropriate K value, K value for components to be studied, for component, components to be studied, to be studied. अब ये के वैल्यू क्या होती है? डिस्ट्रीब्यूशन कोफिशिएंट होता है कि आपका कुछ सल्यूट stationary phase में रहना चाहिए, कुछ सल्यूट मोबाइल फेज में रहना चाहिए। इन दो चीज़ों के दरमियान में जो रेशो है ये के वैल्यू होती है। ये क्या होती है? के वैल्यू होती है, यानी कि जितना अच्छी हमारे पास नॉर्मल के वैल्यू होगी, यानी कि ना बहुत ज़्यादा हाई हो ना बहुत ज़्यादा लो हो, तो आपकी सेपरेशन उतनी अच्छी हो रही होती है। सही है। तो एक सिंपल सी बात याद रखिए, हमारे पास के वैल्यू अगर ज़ीरो होती है तो भी सेपरेशन नहीं होती, अगर के वैल्यू अगर के वैल्यू वन होती है तो भी सेपरेशन नहीं होती। यानी कि जिसकी जो के वैल्यू होनी चाहिए वो मॉडरेट होनी चाहिए, ज़ीरो से वन के दरमियान दरमियान कोई भी वैल्यू आनी चाहिए, ना एग्जैक्ट ज़ीरो होनी चाहिए ना एग्जैक्ट वन होनी चाहिए। सही है। और डिस्ट्रीब्यूशन कोएफिशिएंट को हम प्रीवियस लेक्चर्स के अंदर chromatography में डिस्कस कर चुके हैं। अगर आप सुनना चाहते हैं इसका लेक्चर तो लाजमी सुने। इसको हमने सॉल्वेंट एक्सट्रैक्शन के अंदर भी डिस्कस किया है। डिस्ट्रीब्यूशन कोएफिशिएंट क्या होता है, कोई भी सल्यूट अपने आप को डिस्ट्रीब्यूट कर लेता है दो फेजेज के दरमियान में। सही, यहाँ पर अगर बात करेंगे वो मोबाइल फेज़ है और stationary phase है। सही है। और इनके दरमियान में जो रेशो है इसको हम नाम दे रहे होते हैं डिस, डिस्ट्रीब्यूशन कोएफिशिएंट यानी के वैल्यू। इसके बाद आप जो भी जो भी stationary phase यूज़ करो इनर्ट होनी चाहिए। The stationary phase, the stationary phase should be inert, should be इनर्ट, इसको इनर्ट होना चाहिए। मीन लीस्ट रिएक्टिव, इनर्ट का मतलब क्या है? Mean least reactive, least reactive, ये बहुत कम रिएक्टिव होनी चाहिए। देखें यहाँ पे हमने ये करैक्टरिस्टिक्स लिखे। अब देखें stationary phase दो ही तरह की हो सकती है, या तो पोलर होगी या नॉन पोलर होगी। अगर यहाँ पे बात करूँ टाइप्स ऑफ stationary phase, यानी पोलैरिटी के लिहाज से, types on the basis of, on the basis of polarity, basis of polarity, polarity की बेस पे अगर मैं stationary phase की बात करता हूँ तो हमारे पास दो तरह की stationary phase होती हैं। पहले नंबर पर polar stationary phase, polar stationary phase, stationary phase. Polar stationary phase ऐसी stationary phase है जो कि पानी में हल हो जाती हैं, उसको हम नाम दे रहे होते हैं पोलर stationary phase का। तो या फिर जिनमें पोल्स बन जाएं, partial positive partial negative charge आ जाए, उसको हम नाम देंगे पोलर stationary phase. इसके बाद सेकंड जो टाइप है वो है non polar stationary phase, non polar stationary phase, stationary phase. अब नॉन पोलर जिसमें partial positive partial negative charge create ना हो, या ऐसी stationary phase जो पानी में हल ना हो, उसको हम नाम दे रहे होते हैं नॉन पोलर stationary phase का। अगर इन दोनों में एग्जाम्पल की बात की जाए, अगर हम पोलर stationary phase की एग्जांपल दूँ, कहता है जी हाई मॉलिक्यूलर मास पॉलीस्टर, जो अमूमन हम इस्तेमाल कर रहे होते हैं Gas chromatography में, high molecular mass, molecular mass polyester, polyester, ethers and amines, and amines, ये हमारे पास पोलर stationary phases हैं। जबकि अगर मैं बात करूं यहाँ पर नॉन पोलर stationary phases की, तो इसमें हमारे पास सबसे पहले नंबर पे है हाइड्रोकार्बन्स, हाइड्रोकार्बन, जितने भी हाइड्रोकार्बन्स हैं वो हमारे पास नॉन पोलर stationary phases में आ रहे होते हैं। इसके बाद silicone oil, silicones oil. Third example अगर मैं बात करूं तो ये है ग्रीसेस। ग्रीसेस को भी आप as a stationary phase use कर सकते हो Gas chromatography में। ले ये था ये हमारे पास stationary phase होती क्या है, किन तरह की या कौन कौन सी stationary phase हम Gas chromatography में यूज़ करते हैं। जीएलसी में कौन सी stationary phase होती है, जीएससी में कौन सी stationary phase होती है। करैक्टरिस्टिक्स ऑफ stationary phase अगर देखा जाए तो ये आपके नॉन वॉलेटाइल होनी चाहिए, थर्मली स्टेबल होनी चाहिए, इसका बॉइलिंग पॉइंट कम अज़ कम 100 डिग्री सेंटीग्रेड होना चाहिए, आसानी से मिल जाने वाले होनी चाहिए। इसके बाद अप्रोप्रिएट यानी कि मुनासिब सी के वैल्यू होनी चाहिए, ना इतनी ज़्यादा हाई हो या मतलब वन और ज़ीरो तो बिल्कुल ही ना हो। अगर वन और ज़ीरो के वैल्यू होती है तो इसका मतलब है आप जो यहाँ से मिक्सचर अंदर की तरफ भेज रहे हैं उसकी सेपरेशन ही नहीं हो रही।
सही है, यानी अप्रोप्रिएट के वैल्यू होनी चाहिए। इसके बाद आप जो भी stationary phase यूज़ करो वो इनर्ट होनी चाहिए। इनर्ट का मतलब क्या है जी, लीस्ट रिएक्टिव होनी चाहिए, ना ही रिएक्ट करे। अब इसके बाद stationary phase की अगर टाइप्स देखी जाए on the basis of their polarity, तो पोलैरिटी के हवाले से एक पोलर stationary phase है, नॉन पोलर stationary phase है। पोलर जिसमें पोल्स बनते हो, नॉन पोलर जिसमें पोल्स नहीं बनते। तो ये पोलर stationary phase की कुछ एग्जांपल हमने दिए हैं, नॉन पोलर stationary phase की कुछ एग्जांपल दिए हैं। तो हमारे पास आज के लेक्चर में यही है। Thanks for watching, अल्लाह हाफिज़। इसका स्क्रीनशॉट लाजमी ले लीजिएगा।